हेलो बच्चों, मैं अमीना और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सीजन्स के बारे में। So in India we have three major seasons. हमारे यहाँ मुख्यतः तीन ऋतुएँ होती हैं। कौन कौन सी? विंटर यानी सर्दी का मौसम, समर यानी गर्मी का मौसम, रेनी यानी वर्षा ऋतु, बरसात का मौसम। और इन तीनों मौसम में हमें अलग अलग अनुभव होता है। जैसे विंटर सीज़न में, सर्दी के मौसम में क्या होता है, हमें ठंड लगती है और ठंड से बचने के लिए हम ऊनी कपड़े पहनते हैं। और समर सीज़न यानी गर्मी के मौसम में हमें बहुत गर्मी लगती है, हमें पसीना भी आता है और हमें पंखे के नीचे बैठना बहुत अच्छा लगता है। हमें ठंडी ठंडी चीज़ें खाना अच्छा लगता है। इस मौसम में हम लोग बहुत सारे नए नए फ्रूट्स खाते हैं जो इस मौसम में ही पकते हैं। कौन कौन से फ्रूट्स? यस, आम, लीची, केंदू, चहार और भी कई तरह के फल फ्रूट हम लोग इस मौसम में खाते हैं। और हमारा तीसरा मुख्य मौसम है रेनी सीज़न यानी वर्षा ऋतु, बरसात का मौसम। इस मौसम में आकाश ज़्यादातर बादलों से ढका हुआ होता है और बहुत बारिश भी होती है इस मौसम में। और हम लोग कहीं अगर हम लोगों को बाहर निकलना होता है तो हम लोग छतरी का इस्तेमाल करते हैं या रेनकोट्स का यूज़ करते हैं हम लोग, है ना। अब है आपके सामने ये तीन पिक्चर्स है बच्चों। इन तीनों पिक्चर्स को देख करके आपको बताना है कि किस किस मौसम में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे पहला जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये है वुलन क्लोथ्स यानी ऊनी कपड़े। इसको हम लोग कब पहनते हैं? बिल्कुल सही, जब हमें ठंड लगती है यानी विंटर सीज़न में। दूसरा एक फ्रूट है, कौन सा फ्रूट है? ये मैंगोज़ हैं यानी आम। हम लोग आम कब खाते हैं बच्चों? गर्मी के मौसम में। इस मौसम में ही ये फल पकता है और ये बहुत ही टेस्टी भी होता है, है ना। हमारा तीसरा पिक्चर है, क्या है ये? अम्ब्रेला यानी छतरी। छतरी का इस्तेमाल हम लोग जब बारिश होती है तब हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो ये थी हमारे देश की तीन खास मौसम की जानकारी। और आपको मुझे ये भी बताना है कि आपका फेवरेट सीज़न, फेवरेट मौसम कौन सा है, किस मौसम में आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए इसके साथ ही साथ हम लोग अभी एक कहानी भी सुनते हैं जो आपके बुक के UNIT नाइन में है, SEASONS।
तो इस कहानी में एक पेड़ ने अपनी कहानी सुनाई है बहुत प्यार से, किस तरह से वो तीनों मौसम में वो क्या-क्या देखता है। तो चलिए पढ़ते हैं। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार की बात है, there was a lonely tree in a village. एक गाँव में एक अकेला पेड़ रहता था। लोनली यानी अकेला। It was always sad, sad यानी दुखी, और वो हमेशा दुखी रहता था, जैसा आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। It used to see activities happening in all the seasons, और वो हमेशा अपने आसपास में जो भी एक्टिविटीज़ होती थी उसे वो देखता रहता था कि क्या-क्या हो रहा है। और वो क्या-क्या देखता था। इन विंटर सीजन, सर्दी के मौसम में, it was cold, बहुत ठंड होती थी। The tree could see the people wearing woollen clothes. पेड़ देख सकता था कि लोग किस तरह से ऊनी कपड़े पहनते हैं। It also saw them sitting around the fire, और ये पेड़ उन लोगों को आग के चारों ओर बैठे हुए भी देखता था कि वे लोग खुद को गर्म रखने के लिए आग ताप रहे हैं और चाय पी रहे हैं। और उसके साथ साथ ड्यूरिंग that season, और इस मौसम में द लीव्स यानी पत्ते of the tree fell off, fell off यानी गिरते हैं, झड़ना, गिरना। And it felt so cold, तो इस मौसम में ही पेड़ों के पत्ते झड़ते हैं और बहुत ज़्यादा ठंड भी लगती है, है ना। इन समर सीज़न, उसके बाद पेड़ ने देखा कि किस तरह से गर्मी के मौसम में क्या-क्या होता है। It was hot, कि बहुत गर्म लगती है। The tree could see children enjoying ice creams, पेड़ देख सकता था कि बच्चे किस तरह से आइसक्रीम्स का मज़ा ले रहे हैं। आपको भी अच्छा लगता है ना आइसक्रीम्स? मुझे भी बहुत पसंद है। कोल्ड ड्रिंक्स, और कोल्ड ड्रिंक्स पी रहे हैं। एंड मैंगोज़, और इस मौसम का सबसे पसंदीदा फल आम, आम खा रहे हैं। The fruits of the tree became ripe, और इस मौसम में ही पेड़ों के फल पकते हैं। Birds came and ate the fruit, पक्षी भी आते हैं पेड़ों पर बैठ कर के फल का आनंद लेते हैं, खाते हैं फल। They drop the seeds and flew home, और फल खाने के बाद वे पक्षी जो हैं बीज नीचे गिरा देते हैं और अपने घरों को चले जाते हैं। फिर उसके बाद आता है then came the rainy season, उसके बाद आती है वर्षा ऋतु, बारिश का मौसम। It was humid, उस समय बारिश होने के कारण ह्यूमिड रहता है मौसम, यानी नमी, गीला गीला मौसम रहता है। The tree could see the children playing in the muddy pool. पेड़ ये भी देख सकता था कि बच्चे किस तरह से कीचड़ के गड्ढों में खेलने का मज़ा ले रहे हैं। The farmers were ploughing their land और फार्मर्स यानी किसान अपने खेतों को जोत रहा है। प्लोइंग यानी जोतना, ठीक है। देखिए इसे कहते हैं प्लोइंग। एंड सोइंग, सोइंग यानी बोना, सीड्स बीज भी बोते हैं इसी मौसम में। It was green everywhere और इस मौसम में हर जगह हरियाली ही रहती है, हर जगह, क्योंकि पानी यानी कि बारिश होती है तो हर तरह के खरपतवार, घास फूस, पेड़ पौधे इस मौसम में ही होते हैं, तो हर चारों तरफ मौसम हरियाली होती है। The seeds dropped by bird started to grow. तो वही बीज जो उन पक्षियों के द्वारा नीचे गिराया गया था, अब वो बढ़ने लगे, वो पौधे में चेंज हो गए वो सीड्स, और धीरे धीरे after few years they grew to become strong trees. कुछ साल के बाद वे बढ़ करके मजबूत पेड़ों में चेंज हो गए, बदल गए। The place turned into a jungle और वो जंगल और वो जगह जंगल में चेंज हो गया, पेड़ों से भर गया, है ना। And the tree was happy. अब वो पेड़ बहुत ही खुश था। क्यों खुश था? क्योंकि अब इसके आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। अब वो दुखी नहीं था, अब वो अकेला नहीं था। Many birds and animals came to live there. अब यहाँ पर चूँकि ये जंगल बन चुका था तो बहुत सारे जानवर और बहुत सारे पक्षी भी अब यहाँ पर रहने आते थे और अब ये पेड़ बहुत ही खुश था। तो ये थी कहानी इस पे, पेड़ की कि तीनों मौसम में क्या-क्या हुआ और किस तरह से ये पेड़ अकेला था और अब ये बहुत खुश है। बहुत सारे पक्षी, बहुत सारे एनिमल्स, बहुत सारे पेड़ अब इसके साथ हैं। तो बच्चों, इस चैप्टर में हमने जाना तीन मौसम के बारे में, winter, summer and rainy season के बारे में। विंटर में क्या था, हमें ठंड लगती है, पेड़ों के पत्ते झड़ते हैं और हम लोग ऊनी कपड़े पहनते हैं। समर में क्या होता है, पेड़ों के फल पकते हैं, बहुत गर्मी लगती है, हमें पसीना भी आता है। रेनी सीज़न में क्या होता है, बहुत बारिश होती है और आकाश ज़्यादातर बादलों से घिरा हुआ होता है। तो ये तीन मुख्यतः हमारे देश के मौसम हैं। Thank you बच्चों।